Hey friends, welcome to my YouTube channel parts with price में। अगर आपके पास honda amaze कार है और आपको होंडा जेन्युइन का air filter और कैबिन फिल्टर चेंज करवाना है तो कितनी प्राइस में आएगा सारे डिटेल इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe my YouTube channel, क्योंकि ऐसे ही नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। आज आप देख सकते हैं हमारे पास honda amaze है, जिसमें हम एक एसी फिल्टर और air filter चेंज करने वाले हैं, जो हमने होंडा जेन्युइन का मंगवाया हुआ है। तो कितनी प्राइस में आएगा वो मैं आपको बताऊंगा। आप देख सकते हैं हमारे पास ये होंडा जेन्युइन का air filter है। अब जब भी air filter ख़राब हो जाता है तो आपकी एवरेज में और पिकअप में दोनों में इफेक्ट रहता है। अब air filter कहाँ पे लगता है तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे की ओर air filter लगता है, जिससे एयर सक्शन होती है इंजन में फिल्टर होके। कुछ इस तरीके का air filter आता है जो डायरेक्टली नीचे की ओर लग जाता है, पन्नी उतार के लगाना है, ये तो हमने बताने के लिए दिखाया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे पार्ट नंबर भी चेकआउट कर सकते हैं। Air filter Honda T seven ऐसा लिखा हुआ हमें देखने को मिलता है। 2023 का पैकिंग है, अगस्त महीने का। और अगर प्राइस की बात करें तो अराउंड छः सौ रुपये जैसी प्राइस है इसकी होंडा जेन्युइन की air filter की गाड़ी के। इसके साथ अगर आपको कैबिन फिल्टर या एसी फिल्टर चेंज करवाना है, क्योंकि एसी का जो थ्रो आता है वो कम हो जाता है तो हमें ये फिल्टर चेंज करवाना पड़ता है। कूलिंग कम हो जाती है तो भी ये फिल्टर चेंज करना पड़ता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे लगता है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं एसी के बिल्कुल ब्लोअर के नीचे की ओर ये लगता है। और अगर प्राइस की बात करूँ मैं तो कुछ इस तरीके का पैकिंग में हमें देखने को मिलता है। होंडा जेन्युइन का कैबिन फिल्टर ऐसा लिखा हुआ हमें देखने को मिलता है। और पार्ट नंबर भी आप चेकआउट कर सकते हैं। और अगर प्राइस की बात करूँ तो आठ सौ साठ रुपये इसकी प्राइस है कैबिन फिल्टर की, जो कंपेरेटिवली थोड़ा महंगा है दूसरी गाड़ियों के हिसाब से। इस तरीके से air filter और कैबिन फिल्टर हम चेंज कर सकते हैं होंडा जेन्युइन के। और ऐसे ही नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए please subscribe my YouTube channel. Thank you.